नमस्कार, आप देख रहे हैं S K R news. Line of actual control LAC पर चीन से विवाद के बाद भारतीय सेना के तीन जाबाजों की मौत के बाद मोदी सरकार एक्शन में आ गई है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत और तीनों सेना प्रमुखों के साथ बैठक की। इसमें विदेश मंत्री एस जयशंकर भी शामिल हुए। दूसरी तरफ चीन के विदेश मंत्रालय ने उल्टे भारत पर बॉर्डर क्रॉस करने का आरोप लगाया है। चीन ने कहा है कि भारत ऐसा कोई कदम न उठाए जिससे सीमा पर शांति भंग हो। गौरतलब है कि भारत और चीन के बीच पिछले काफी वक्त से लद्दाख सीमा पर विवाद जारी है। सोमवार रात को दोनों देशों की सेनाओं के बीच हिंसक झड़प हुई है। इस झड़प में भारतीय सेना के अफसर और दो जवान शहीद हो गए हैं। ये घटना तब हुई जब सोमवार रात को गलवान घाटी को लेकर दोनों देशों के आर्मी अफसरों के बीच बातचीत। पिछले कई दिनों से भारत-चीन सीमा पर विवाद जारी है, लेकिन चीन लगातार कह रहा है कि वह बातचीत के जरिए मामले को सुलझाना चाहता है, लेकिन वह पीछे हटने से इनकार कर रहा है। भारत ने साफ कर दिया है कि चीन के सिपाहियों को पीछे हटना ही होगा। एलएसी पर बदली परिस्थिति को भारत स्वीकार नहीं करेगा। धन्यवाद। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए एस के आर न्यूज़ के।